इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह कुछ कैमिकल मेसेंज के स्तरावन को ब्लॉक करता है जो लालपन, सूजन और खुजली का कारण बनते हैं. यह मस्तिश तक जाने वाले दर्ट के संकेतों को ब्लॉक करके भी काम करता है जिससे दर्ट की समवेदना कम हो जाती है. ओटोवा यह ड्रॉप केवल बाहरी अंग करें और डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज और समय के लिए इसका इस्तेमाल करें जब तक आप को उस पूरा न कर लें, तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें, चाहे आप बहतर महसूस कर रहे हूं. इस दवा का इस्तेमाल आम तोर पर किसी भी सामान्य साइड इफेक् हुआ हो, तो अपने डॉक्टर से सलाह लें. गर भावस्था और स्तनपान करवाने के दौरान इस दवा का इस्तेमाल के वल तब किया जाना चाहिए जब यह स्पश्ट रूप से ज़रूरी हो. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.